सबसे पहले जानते हैं कि पर्स में पहली चीज क्या रखें। देखिए, आमतौर पर लोग पर्स में अपने गुरु की या देवी देवता की तस्वीर रखते हैं, चित्र लगाते हैं। बहुत सारे लोगों का पर्स अगर आप खोल के देखें तो उसमें देवी देवताओं का चित्र लगा होता है या लोग अपने गुरु का चित्र लगाते हैं। ऐसा लोग अपने पर्स में करते हैं। लेकिन क्या ये उचित है? देवी देवताओं को चमड़े के पर्स में बंद करना, लेदर के पर्स में बंद करना क्या उचित है? ये बिल्कुल भी उचित नहीं है। इसलिए अपने पर्स में अपने गुरु या देवी देवताओं के चित्र मत रखिए। अपने परिवार का चित्र रख सकते हैं, अपने पति पत्नी का, अपने बच्चे का चित्र अगर आप चाहें तो अपने परिवार में रख सकते हैं। प्रतीक रख सकते हैं, सिंबल रख सकते हैं, चाहें तो ओम या स्वस्तिक का प्रतीक रख सकते हैं। ओम रखने में कोई हर्ज नहीं है क्योंकि ओम कोई देवी देवता नहीं है। स्वस्तिक रखने में भी कोई हर्ज नहीं है क्योंकि ये देवी देवता नहीं है, ये एक सिंबल है, एक प्रतीक है, एक शुभ चिन्ह है। तो शुभ चिन्ह रख सकते हैं पर्स में, ओम या स्वस्तिक का प्रतीक अगर आप चाहें तो रख सकते हैं, लेकिन देवी देवता का चित्र मत रखिएगा। जो भी चित्र या प्रतीक आप रखेंगे वो कटा फटा हुआ नहीं होना चाहिए कि आपने ओम का चित्र रखा है, छोटा सा प्रतीक रखा है ओम का और उसका जो कलर है वो उड़ गया है, या वो समझ ही नहीं आ रहा है कि वो ओम था, उसका कलर उड़ गया है, वो कागज फट गया है। तो ऐसा चित्र या ऐसा प्रतीक हटा दें। जो भी प्रतीक रखें वो कटा फटा नहीं होना चाहिए, साफ सुथरा होना चाहिए, उसकी प्रिंटिंग बिल्कुल ठीक होनी चाहिए। अब पर्स में दूसरी चीज कौन सी रखेंगे? पर्स में रुपए और पैसे तो रखते ही हैं, लेकिन यह भी बड़ा अहम मामला है कि पर्स में रुपया पैसा कैसे रखेंगे। पर्स में रुपए और पैसे बिल्कुल ठीक से रखिए। बहुत सारे लोग मोड़ कर, ठूंस कर, जैसे भी मौका मिला अपने पर्स में घुसा देते हैं पैसा। मतलब रो नोट को ऐसा मोड़ के घुसाते हैं कि नोट भी सोचता होगा कहां फंस गए। तो नोट को मोड़ कर, ठूंस कर, अजीब तरह से पर्स में पैसा ठूंस ठूंस कर रखते हैं, सीरियल से, सिस्टम वाइज में नहीं रखते। इसलिए अपने पर्स में अगर आप चाहते हैं कि पैसा आए तो इसे मोड़ कर, ठूंस कर मत रखिए। रुपए का सम्मान करेंगे तो रुपया आपका सम्मान करेगा। सिक्कों को नोट से अलग रखें।
ये नहीं कि जहां पे नोट रखा है उसी पॉकेट में आपने सिक्के भी डाल दिए। आमतौर पे जो पर्स आते हैं उसमें क्वाइन के लिए अलग से जगह होती है, उसमें सिक्कों के लिए अलग से जगह होती है। अलग से जगह में सिक्के रखिए और बाकी में नोट रखिए, वही सही होगा। अगर सही तरीके से पैसा रखेंगे अपने पर्स में तो धन की बर्बादी नहीं होगी, धन का बेवजह खर्चा नहीं होगा। क्योंकि ये बात आप समझिए कि जो लोग पर्स में पैसे रुपए को ठूंस करके रखते हैं, सही तरीके से नहीं रखते हैं, उनका पैसा बेवजह खर्च होता है, उनका पैसा बेवजह बर्बाद होता है, ऐसा देखा गया है।